हर मिडिल क्लास फैमिली का आजकल यही कहना है कि महंगाई बढ़ती जा रही है और इसी वजह से जो उनकी cost of living है वो जो है बढ़ती जा रही है और जो हाउस होल्ड सेविंग्स हैं वो घटती जा रही हैं। तो इस वीडियो में आज मैं आपसे बात करूंगी पांच effective ways के बारे में जिससे आप अपनी cost of living को काफी हद तक कम कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को, और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। Cost of living को रिड्यूस करने के लिए सबसे पहले आपको मॉनिटर करने पड़ेंगे अपने जो रिकरिंग expenses हैं। इसमें मैं पांच जो रिकरिंग expenses हैं उनको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी, और जो तीन चीजें हैं जो कि आपका रेंट या ईएमआईज हो गया, ग्रोसरी हो गया और utility bills हो गया, ये इसमें हम कवर नहीं करेंगे क्योंकि ये तो डेली जो आपका मैंडेटरी है आपको लाइफ को सर्वाइव करने के लिए। तो इसके बियॉन्ड जो रिकरिंग expenses होते हैं उस पर हम देखेंगे कि किस तरीके से आप जो अपना पैसा है काफी हद तक सेव कर सकते हो। इसमें सबसे जो पहला नंबर आता है वो है कार का। देखिए, अगर आप एक मिडिल क्लास फैमिली में हैं और आप अपना cost of living reduce करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको महंगी कार लेने से बचना चाहिए। पहली बात तो यह है कि जो कार है वो एक डेप्रिशिएटिंग एसेट है, तो उसको लेकर आना कोई एक समझदारी का डिसीजन तो है नहीं, वो कोई इन्वेस्टमेंट तो है नहीं, वो आप अपनी यूटिलिटी के हिसाब से लेकर आए हैं कि आपको एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाना है और गर्मी सर्दी बरसात जो है उससे बचाती है, ये चीज है। तो महंगी कार लेने से बचने के लिए मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आप महंगी कार ले तो आते हैं, ये वन टाइम कॉस्ट नहीं है, इसके साथ जो है अदर expenses भी साथ में आते हैं। एक तो जो मोटर इंश्योरेंस होता है वो भी बढ़ जाता है, फ्यूल चार्जेस बढ़ जाते हैं क्योंकि एवरेज इस तरह की जो कार्स होती हैं वो कम देती हैं, मेंटेनेंस सर्विसिंग सभी की जो कॉस्ट होती है वो बढ़ जाती है। तो अगर आप अपने cost of living को रिड्यूस करने का सोच रहे हो और अगर आपने अभी तक कार बाय नहीं करी है तो महंगी कार के चक्कर में ना पड़े, फ्यूल एफिशिएंट कार ही घर लेकर आए, क्योंकि आप नहीं तो देखोगे कि जो आपके ग्रोसरी बिल्स है ना उससे भी ज्यादा जो है वो फ्यूल चार्जेस आपको पे करने पड़ेंगे। तो ये कीप इन माइंड रखिए और इसे फॉलो करेंगे तो काफी हद तक आप अपना पैसा बचा सकते हैं। सेकंड, जिस पर मिडिल क्लास या ये कह सकती हूँ कि मोस्ट फैमिलीज काफी पैसा खर्च करती हैं वो है शॉपिंग, और ये है उनकी इंपल्सिव बाइंग की आदत जो उन्हें लग चुकी है। देखिए, आजकल का जो ट्रेंड चला हुआ है ना, एक तो ऑनलाइन शॉपिंग का चला हुआ है। अगर हम कंपेयर करते हैं अपने जब दस साल पहले की भी मैं अगर बात करती हूँ, तब क्या होता था कि दो ही समय जो है सेल्स आती थी, एक तो समर सेल और एक आती थी विंटर सेल। लेकिन आजकल क्या है ना, 365 डेज जो है ऑफर्स की भरमार है। एक तो दसियों जो है शॉपिंग एप्स हैं जो आपके फोन में इंस्टॉल हैं, वो किसी ना किसी तरीके से नोटिफिकेशन भेज को आपको अट्रैक्ट करना चाहते हैं, इस तरीके के ऑफर आपको देते हैं कि आप रेजिस्ट नहीं कर पाते हैं और आपके जरूरत की कोई चीज है या नहीं है आप बाय कर ले, कर लेते हैं क्योंकि आपको लगता है कि ये आज ऑफर मिल रहा है, कल हो सकता है ये ना मिले। तो ये जो आदत है ये लग जाती है आपको, और अननेसेसरी थिंग्स एक तो आप इकट्ठा कर लेते हो और जो शॉपिंग है उसमें आप बहुत ज्यादा पैसा जो है वेस्ट कर देते हो। तो इसलिए मेरी बात मानिए कि जो शॉपिंग ऐप्स हैं वो आप रखिए, ऑफर्स वगैरह में उनसे बाय कीजिए, लेकिन तभी कीजिए जब आपको उस प्रोडक्ट की सच में जरूरत हो, क्योंकि जो ये ऑफर्स हैं ये आजकल 365 डेज ऑन रहते हैं। इसके लिए आप एक चीज ये कर सकते हो कि जो आपके फोन में जो भी ऐप्स हैं, शॉपिंग ऐप्स हैं, जो आपको बाय करने के लिए बार-बार ऑफर्स भेज रहे हैं, तो आप उन, उन जो नोटिफिकेशंस हैं फोन की उसको ऑफ कर दीजिए और जब आपको सच में किसी सामान की जरूरत हो तब आप वहां से बाय कीजिए। नेक्स्ट रिकरिंग एक्सपेंस है चाइल्ड केयर और एजुकेशन। आज की डेट में आप देखोगे कि जो पेरेंट्स हैं वो अपने ऊपर तो खर्चा नहीं करते हैं और जैसे तैसे कहाँ कहाँ से वो पैसा बचाते हैं, लेकिन जब उनके बच्चे की बात आती है तो उस पर वो बहुत पैसा खर्च करते हैं। अगर हम 10 साल से भी कंपेयर करें तो आज की डेट में जो पेरेंट्स हैं वो बच्चों पर काफी खर्चा कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इसमें थोड़ा सा लिमिट लगाने की जरूरत है, क्योंकि पहली बात तो ये है कि जो स्कूलिंग होती है वो आप किसी नॉर्मल स्कूल से करा सकते हैं, अच्छे स्कूल्स हैं जिनकी फीस भी नॉमिनल रहती है। तो क्योंकि फर्स्ट से लेकर जो ट्वेल्थ तक की जो एजुकेशन है वहां तो क्या है फंडामेंटल ही सीखता है बच्चा, हायर एजुकेशन के लिए आपको पैसा ज्यादा चाहिए, तो अभी आप वहां पर पैसा सेव कर लेंगे अगर स्कूलिंग में, तो आगे उनकी जो फर्दर हायर स्टडीज है वहां पर आप पैसा लगा सकते हैं। और नेक्स्ट जो है कि बच्चों को आजकल मनी की वैल्यू करना भी थोड़ा सिखाना चाहिए पेरेंट्स को, क्योंकि मनी उनके ऊपर वो जो चाह रहे हैं उनको मिल रहा है और उनको वैल्यू ही नहीं हो रही है। और इसी वजह से क्या है ना कि उनको अगर आज की डेट में सारी चीजें मिल जाएंगी तो फ्यूचर में उनके पास टारगेट क्या रह जाएगा कि उनको कुछ मेहनत करके कुछ अचीव करना है, क्योंकि उनको वैल्यू करना सिखाना पड़ेगा। क्योंकि आप के पास तो यह लिमिटेड पैसा है, आप जैसे तैसे करके उनको सारी चीजें कर रहे हैं, लेकिन उनको भी ये चीज का रियलाइजेशन होना चाहिए कि हमारे पेरेंट्स किस तरीके से ये चीजें कर रहे हैं और ये एक रिकरिंग एक्सपेंस है। तो यहाँ पर अगर आप कंट्रोल करेंगे तो आपका पैसा बचेगा और जो आपका जो बच्चा है ना उसका फ्यूचर भी काफी ज्यादा ब्राइट हो जाएगा। नेक्स्ट रिकरिंग एक्सपेंस है Entertainment. Entertainment के नाम पर जो मिडिल क्लास है उसके पास सिर्फ है कि वो बॉलीवुड मूवी टिकट्स खरीद लेता है और सोचता है कि वीकेंड बस इस तरीके से मैं एंजॉय कर लूं। लेकिन ये जो मूवी टिकट है ये अपने साथ अकेला जो है एक्सपेंस लेकर नहीं आती है। पहली बात तो ये आपका टाइम लेती है जो इतना वैल्यूएबल है, और दूसरी बात अगर आप जाते हो तो किसी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में जाओगे तो आप क्या लेते हो, एक तो मूवी ब्रेक में आप पॉपकॉर्न और ये सब चीजें ले लेते हो, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, वो तो पहले ही अनहेल्दी है, वो एक एक्स्ट्रा कॉस्ट आपकी इन्वॉल्व हो गई, तो वो मूवी टिकट के अंदर ही आप मानिए। और अब जब शॉपिंग मॉल आप गए तो मार्केट तो इस तरीके से सजा हुआ है कि आप निकलते हो तो कुछ ना कुछ तो आप बाय कर ही लेते हो। तो ये जो एक्स्ट्रा जो expenses है ना, जो आपको लगता है कि यार हम तो कहीं खर्चा नहीं कर रहे हैं, लेकिन डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आप इन सब चीजों में ना अनजाने ही जो है पैसा खर्च कर देते हो और आपकी जो cost of living है वो बढ़ती चली जाती है। तो इस तरह का जो Entertainment है उसको आप अवॉइड कर सकते हो अगर आप अपनी cost of living को रिड्यूस करना चाहते हो, क्योंकि इसमें एज सच इतना कोई मजा नहीं है, लोग काफी पैसा इस पे वेस्ट कर देते हैं और टाइम इसमें जैसे मैंने बोला कि जाता ही है। तो इससे अच्छा है तो Entertainment की कोई और एक्टिविटी आप सर्च कीजिए जिससे जो है आपका पैसा भी बचे और आपका टाइम भी बचे।
नेक्स्ट रिकरिंग एक्सपेंस जो आप करते हो वो है फूड कैटेगरी के अंडर। फूड में मैं बात कर रही हूँ डाइनिंग आउट और टेक अवेज की। आजकल क्या है कि सब कुछ इंस्टेंट हो जाता है, अगर आप बाहर ना भी जाना चाहो तो स्विगी जोमेटो करके आप घर पर ही खाना मंगा सकते हो। पर इसमें क्या होता है ना कि आपका थोड़ा भी मन नहीं है कुक करने का, तो आपने क्या किया, फटाफट से खाना ऑर्डर कर लिया और खाना घर पे आ जाता है। लेकिन अगर आप कभी कैलकुलेट करोगे तो इस पे काफी ज्यादा पैसा जो है आपका लग रहा है और ये एक रिकरिंग एक्सपेंस है जिसे आप सेव कर सकते हो। इसको सेव करने से एक तो ये बेनिफिट होता है कि आप बाहर का खाना खाने से बचते हो और जिससे कि आपकी जो हेल्थ है वो भी अच्छी रहती है। वंस इन अ वाइल चलता है, आप फिक्स कर लीजिए कि देखिए मंथ में मुझे एक बार जाना है बाहर या एक बार ही मुझे बाहर का खाना मंगाना है, तब तो ठीक है। नहीं तो अगर आपकी ये हैबिट बन गई तो इस हैबिट से क्या है कि आपके expenses भी जो होते हैं मंथली वो भी बढ़ते चले जाते हैं। तो ये जो मैंने पांच चीजें आपको बता दी हैं, होपफुली आपको समझ में आ गई होगी। अगर आप इस पे कंट्रोल कर लेते हो तो जो आपकी cost of living है वो काफी हद तक कम हो सकती है और आप अपना काफी पैसा जो है इस पे बचा सकते हो। Hopefully you like the video और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो Living with Shweta Gaurav channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कुछ और अमेजिंग वीडियोस के साथ। Bye bye.